हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr P S Tiwari, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, वीडियो बताने के पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है doctor P S Tiwari shorts, इसको भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो आज का हमारा टॉपिक है Frozen Shoulder. मैं आपको Frozen Shoulder के विषय में उसकी कुछ टॉप homeopathy दवाई बताऊँगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले Frozen Shoulder आपको बता दें क्या होता है। ये ऐसा होता है कि शोल्डर जॉइंट में एकदम पेन और स्टिफनेस, आप जरा भी अपना शोल्डर को ऊपर नीचे बिल्कुल भी नहीं कर सकते क्योंकि Frozen Shoulder एग्जाम हो जाता है। तो इसमें इसको जो है एडेसिव कैप्सुलाइटिस भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, जो शोल्डर जॉइंट का कैप्सूल होता है और उसमें जो लिगामेंट होता है वो जो hold the shoulder bones to each other, और शोल्डर बोन्स को एक साथ टू होल्ड पकड़ के रखता है एक साथ में। और लेकिन जब जब कभी इसी कैप्सूल में due to any cause infection हो जाता है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है, तो इसी को Frozen Shoulder बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि आप कंधे के ऊपर भाग या नीचे का भाग जरा भी हिला नहीं सकते क्योंकि बहुत ही दर्द होता है, बहुत ही स्टिफनेस होता है और बहुत ही पेनफुल होता है। तो ये जो है इसकी कुछ homeopathy दवाई अगर आपको मैचिंग करती है तो आप दवाई लीजिए, आपको आराम हो जाएगा। और इसके साथ में ऐसे केस में फिजियोथेरापी कराना जरूरी होता है। तो आपको चलिए आपको एक एक दवाई का सिम्टम और उसकी दवाई और उसका डोज बताते हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इसकी पहली दवाई का नाम है Rhus Tox. Rhus Tox 200 orthopaedic problem की 90% केस में Rhus Tox 200 दिया जाता है, बशर्ते कि जो है स्टिफनेस ऑफ शोल्डर तो रहेगा ही, टीयरिंग पेन रहेगा, शोल्डर पेन रहेगा। लेकिन सबसे बड़ा इसका यूनिक सिम्टम यह है कि pain is better by movement of the shoulder. आप जितना देर तक शोल्डर को मूवमेंट करेंगे उतना देर आपको आराम रहेगा, और जब मूवमेंट छोड़ देंगे तो आपकी तकलीफ हो जाएगी। तो ऐसे सिम्टम में एग्जैक्ट यही सिम्टम मिलता है। तो आप Rhus Tox 200 चार चार बूंद करके सुबह शाम लगातार कम से कम तीन महीना लीजिए आपका, और फिजियोथेरापी करवाते रहिए, आपका आस्ते आस्ते Rhus Tox 200 से ही Frozen Shoulder की समस्या जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई के नाम है Sanguinaria Can. Sanguinaria Can हम ऐसे Frozen Shoulder के केस में देते हैं जिसमें एक तो जो है राइट साइड में Frozen Shoulder हो गया है, और उसकी सबसे बड़ी बात है कि नाइट एग्रेवेशन, कि रात में ही दर्द होता है और रात में ही आप जो हाथ को उठा नहीं सकते हैं, राइट आर्म को। एक तो रात में दर्द होगा ही स्पेशल, और आप रात को हाथ उठा नहीं सकते, तो ऐसा सिम्टम मिलता है। तो आप Sanguinaria Can 200 पावर में चार चार बूंद करके सुबह शाम लगातार एक महीना लीजिए। आपका इस तरह का अगर नाइट में दर्द होता है और अपना बाँह उठा नहीं सकते हैं तो Sanguinaria Can 200 इस मर्ज की एक रामबाण दवाई है।
दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Ferrum metallicum. Ferrum metallicum हमको थ्री एक्स पावर में देना है। इसको हम विशेषकर ऐसे केस में देते हैं जब frozen shoulder specially left side में हुआ है, लेफ्ट शोल्डर में हुआ है, पूरा लेफ्ट शोल्डर ऊपर नीचे सब जगह इन्वॉल्व है, तो इसके लिए आपको Ferrum मेटालिकम सिंगल दवाई देनी है। Ferrum metallicum three X power में दो दो गोली करके दिन में तीन बार देनी है। अगर जो है ट्राइट्रोसन में नहीं मिलता है तो Ferrum metallicum थर्टी पावर में चार चार बूंद करके दिन में तीन बार लगातार लीजिए, आपका लेफ्ट शोल्डर में जो दर्द होता है ठीक हो जाएगा। जब थर्टी पावर से ठीक हो जाएगा तो आप इसको टू हंड्रेड पावर में सप्ताह में एक बार लगातार लेते रहें, जिससे कि दोबारा आपका Frozen Shoulder नहीं हो। दोस्तों, अगली दवाई के नाम है कलकेरिया फास और इसको आपको लेना है बायोकेमिक कम्बिनेशन में। इसमें क्या होता है कि जब चेंज ऑफ वेदर होता है, जैसे गर्मी के टाइम है, अचानक मौसम ठंडा हो गया, माने मौसम चेंज होते ही आपको Frozen Shoulder में दिक्कत हो रही है, दर्द हो रहा है, वो चाहे राइट में हो चाहे लेफ्ट में हो, लेकिन अगर चेंज ऑफ वेदर से आपको Frozen Shoulder में दर्द होता है तो आप जो है कलकेरिया फास सिक्स एस जर्मनी की छः छः गोली दिन में तीन बार लगातार कम से कम तीन महीना लीजिए। आपका जो है चेंज ऑफ वेदर से जो Frozen Shoulder में दर्द होता है, ये प्रॉब्लम आपकी जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Rhododendron. इसको आपको कैसे देनी है, दो सौ पावर की हफ्ता में दो बार देनी है। इसमें क्या होता है कि जब आपका frozen shoulder during thunder storm, जब बिजली चमके तो आपको बिजली से डर लगता है, बिजली चमके तभी आपका Frozen Shoulder में भयंकर दर्द होगा, स्टिफनेस होगा, पेन होगा। तो याद रखिए, अगर ड्यूरिंग थंडर स्टॉर्म में आपकी प्रॉब्लम बढ़ती है तो आप Rhododendron 200 सप्ताह में दो बार लगातार कुछ दिन कुछ महीने तक लेते रहिए। आपका एग्जैक्ट सिम्टम अगर नहीं मिलता है तो आपकी यह प्रॉब्लम Rhododendron से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Guaiacum. Guaiacum मदर टिंचर आपको हर एक Frozen Shoulder केस में लेना है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि लैक ऑफ फायर, जॉइंट में जो हमारी लिक्विडिटी रहती है, जो लचीलापन रहता है, वो, वो तेल के कारण होता है। तो अगर तेल ख़त्म हो गया है तो उससे क्या होता है कि शोल्डर जॉइंट में स्टिफनेस ज़्यादा आती है। आपको Frozen Shoulder के हर एक केस में Guaiacum मदर टिंचर दस दस बूंद करके दिन में तीन बार लगातार कम से कम एक महीना लीजिए, क्योंकि यह दवाई बहुत कॉस्टली होती है, लेकिन फिर भी आपको जो है अपना जो है लचीलापन ख़त्म हो गया है और, और स्टिफनेस हो गया है, तो आपको Guaiacum मदर टिंचर हर एक केस में दस दस बूंद दिन में तीन बार एक महीना तक लीजिए। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है सल्फर, और सल्फर हम खाली सिर्फ एक सिम्टम के बेसिस पर दे सकते हैं। हमारा Frozen Shoulder राइट में रहे लेफ्ट में रहे उससे कोई नहीं मतलब है, लेकिन हमको ऐसा लगता है हैवीनेस इन दी आर्म, लगता है कोई दस किलो का वजन हमारे बाँह पर लटकाया हुआ है, सेंस ऑफ वेट, अगर भारीपन, अगर भारीपन हमारे शोल्डर ज्वाइंट में रहता है, चाहे लेफ्ट में हो चाहे राइट में हो, तो आपका सल्फर से ठीक हो जाएगा। Sulphur 200 दो दो बूंद करके एक बार सुबह सुबह लगातार एक महीना लीजिए, आपका जो है जैसे ही आपका आर्म में जो भारपन है वो हैवीनेस है, ये आपका ठीक होते ही आपका Frozen Shoulder जड़ से ठीक हो जाएगा। दोस्तों अगली दवाई का नाम है सिफिलिनम। सिफिलिनम जैसे हम हर डिजीज़ का एक इंटर करेंट रेमेडी बताते हैं, क्योंकि इंटर करेंट रेमेडी एक कैटालिस्ट की तरह काम करती है, वो सिलेक्टेड मेडिसिन के एक्शन को ठीक रखती है। इसलिए Frozen Shoulder के केस में हर एक केस में Syphilinum 200 सप्ताह में एक दिन ज़रूर लेनी चाहिए और उस दिन कोई दवाई नहीं लेनी चाहिए। Syphilinum 200 हर एक केस में सप्ताह में एक बार लगातार लेते रहिए, क्योंकि जो है Frozen Shoulder की यह एक इंटर करेंट रेमेडी है। दोस्तों अगली दवाई का नाम है कास्टिकम। और कास्टिकम का एक यूनिक सिम्टम यह है कि Frozen Shoulder के केस में दर्द जो है सिर्फ सुबह होता है। तो आप सुबह सुबह उठें, आपको Frozen Shoulder में दर्द हो गया, उसके बाद में आपने फिजियोथेरापी किया या जो भी किया आपको आराम हो गया, आपने फिजियोथेरापी नहीं किया फिर भी आपको आराम हो गया, दोपहर तक आपका ठीक हो गया और शाम तक ये पता नहीं चलता है कि हमको Frozen Shoulder हुआ था। अगले दिन सुबह फिर आपको जो है सुबह सुबह दर्द होता है। माने आप ये सिम्टम कैच कर लिए हैं कि हमारा Frozen Shoulder का दर्द सुबह के टाइम ही ज़्यादा होता है। इसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आप Causticum 200 एक दिन छोड़कर एक दिन लगातार लीजिए, आपका जो सुबह होने वाला दर्द है ये जैसे ही ठीक हो जाएगा तो आपका कास्टिकम से ही अगर एग्जैक्ट सिम्टम मिलता है कि सुबह सुबह दर्द होता है तो कास्टिकम से ही आपका Frozen Shoulder जड़ से ठीक हो जाएगा। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Ledum Pal. Ledum Pal में क्या होता है कि दर्द और स्टिफनेस तो रहेगा ही, इसमें क्या है कि Ledum Pal में कि pain on raising the arm, आप जो है ज़रा भी रेजिंग नहीं कर सकते हैं, और सब सिम्टम तो ठीक है, ज़रा भी रेजिंग नहीं कर सकते हैं, चाहे राइट हो चाहे लेफ्ट हो। तो अगर ऐसा सिम्टम है तो आप Ledum Pal 200 एक दिन छोड़कर एक दिन लगातार लीजिए, क्योंकि ऐसे केस में 30 पावर काम नहीं करती है। Ledum Pal 200 एक दिन छोड़कर एक दिन चार चार बूंद करके एक महीना लीजिए तो आपका जो है जो आपको आर्म उठाने में दिक्कत हो, दर्द हो रहा है, ये आपका दर्द ठीक हो जाएगा और इसी के साथ में आपका Frozen Shoulder भी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों आज मैंने आपको Frozen Shoulder से संबंधित कुछ दवाई बताया। अगर आपका सिम्टम मैच करता है तो आप दवाई लीजिए, अगर सिम्टम मैच नहीं करता है तो दवाई देने का चेष्टा मत कीजिए। अगर आपको जो है Treatment लेना है तो आप हमको WhatsApp में मैसेज करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आशा आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा। इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक मिलते हैं आपसे अगले ऐसे किसी वीडियो में। नमस्कार।